हेलो दोस्तों, आज हम लोग एक फिजिक्स के इम्पोर्टेंट टॉपिक यानी केप्लर के ग्रहों के गति के नियम देखेंगे, जिससे एग्जाम में बार बार क्वेश्चन आता है और किसी न किसी वजह से छूट जाता है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे केप्लर के बारे में। तो इनका पूरा नाम था जोहान्स केप्लर और इनका जन्म हुआ था, जन्म 27 दिसंबर 1571 को जर्मनी में हुआ था, जो यूरोप महादेश में है। उसके बाद इनका मृत्यु 15 नवंबर 1630 ईस्वी में जर्मनी में ही हुआ था। उसके बाद इनका शिक्षा ट्यूबिंगर विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय से हुआ था, जहां से वो एमए के डिग्री लिए थे। और इनको किस लिए जाना जाता है? क्योंकि ये ग्रहों के गति का नियम नियम 1609 ईस्वी में दिए थे। चलिए, यही केप्लर जी है, उन्हीं का फोटो लगा हुआ है। तो सबसे पहले जानेंगे, इनका पूरा नाम था जोहान्स केप्लर और इनका जन्म जर्मनी देश में 27 दिसंबर 1571 को हुआ था। उसके बाद इनका मृत्यु 15 नवंबर 1530 को हुआ था और ये ट्यूबिंगर विश्वविद्यालय में पढ़े थे, जहां से वो एमए का डिग्री लिए थे। उसके बाद ये जानेंगे कि ये कितने नियम दिए थे। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि इनके पहले, यानी इनके नियम देने से पहले क्या था कि मतलब कहा जाता था कि जो पृथ्वी क्या है, केंद्र में है और सूर्य क्या कर रहा है, इसका चक्कर लगा रहा है। और लेकिन जब ये केप्लर जी क्या दिए थे, सिद्धांत दिए थे, तो उसके बाद पता चला कि इस जो सूर्य क्या है, केंद्र में है और जितने भी ग्रह है वो क्या कर रहे हैं, सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। तो इस ग्रह के गति के बारे में ये तीन नियम दिए थे। सबसे पहले हम लोग प्रथम नियम जानेंगे, उसके बाद द्वितीय और क्या करेंगे उसके बाद तृतीय नियम जानेंगे। तो सबसे पहले पहला नियम देखते हैं क्या कहते हैं। तो पहला नियम यह है कि प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार कक्षाओं में गति करते हैं। तो ये तो बहुत आसान है और समझ भी सकते हैं। तो सबसे पहले क्या है, एक दीर्घवृत्ताकार कक्षा बनाएंगे।
देखिए क्या है, कक्षा है और उसके बीच में क्या कर रहा है कि सूर्य है, यानी कक्षा के बीच में कौन है, सूर्य है। और इसके चारों ओर क्या कर रहा है, जितना भी ग्रह है, यानी कितने ग्रह हैं, आठ, तो आठों ग्रह क्या कर रहे हैं, वो चक्कर लगा रहे हैं। तो जैसे यहाँ पे क्या हो गया, पृथ्वी, उसके बाद दूसरा अगर बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, सॉरी पहला अगर बुध मानते हैं, उसके बाद शुक्र है, उसके बाद पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण है। तो सबसे पहले हम समझने के लिए क्या कर सकते हैं, एक से दो ग्रह को बना सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या है, स्पेस का कमी है और आप समझ भी सकते हैं। तो जिस प्रकार एक ग्रह घूमता होगा उसी प्रकार न सब घूमता होगा। तो क्या है कि पहला अगर बुध मानेंगे तो देखिए क्या है, सूर्य बीच में है और क्या कर रहा है, चारों ओर सभी ग्रह क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है। तो यही नियम क्या है केपलर का, पहला नियम है। और भाषा को आप क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या लिख सकते हैं अपने कॉपी में। तो पहला नियम समझ में आया, जितने भी ग्रह है क्या है कि प्रत्येक ग्रह सूर्य केंद्र में और उसके सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है। यही क्या है केपलर का पहला नियम। इस नियम को इसलिए कक्षाओं का नियम कहते हैं क्योंकि ये क्या कर रहा है, कक्षा के, सूर्य के कक्षा है जो उसके चारों ओर ग्रह यानी चक्कर लगा रहा है, तो इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, कक्षाओं का नियम। तो अब दूसरा नियम देखते हैं क्या कह रहा है। तो इसको चित्र से भी अगर देखेंगे तो समझ सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, सूर्य है, उसके बाद क्या है, बुध, उसके बाद शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, उसके बाद क्या है, और, और सारा ग्रह है। तो इसको देख सकते हैं जिस प्रकार ये चक्कर लगा रहा है और ये क्या है, कक्षा है और ये चक सब ग्रह है। तो आगे चलते हैं। अब अब देखते हैं केपलर के द्वितीय नियम। इसमें क्या बोल रहा है कि जितने भी ग्रह हैं यानी जो चक्कर लगा रहे हैं, पहला नियम में क्या बोले कि जो भी ग्रह है वो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन दूसरा ग्रह में, दूसरा नियम में क्या बोले हैं कि जो भी ग्रह है समान समय अंतराल में समान क्षेत्रफल तय करती है। क्या करती है, समान क्षेत्रफल तय करती है। तो अब ये समझेंगे कि क्षेत्रफल क्या होता है। अंतरिक्ष में तो पूरा क्षेत्रफल ही क्षेत्रफल है, तो ये केपलर जी क्या बोल के चले गए, इसके लिए तो क्या करना पड़ेगा, हम लोग को समझना पड़ेगा। तो फिर क्या करेंगे, एक दीर्घवृत्ताकार कक्षा बनाएंगे। क्या करेंगे, दीर्घवृत्ताकार कक्षा बनाएंगे। और क्या करेंगे, एक सूर्य बनाएंगे। क्या करेंगे, सूर्य बनाएंगे। तो सूर्य कैसे बना सकते हैं हम लोग, लाल कलर से बना सकते हैं, यानी क्या है, लाल कलर से बना सकते हैं सूर्य को। और इसको क्या करेंगे, पूरे हाइड्रोजन और हीलियम से भर देंगे। क्या करेंगे, हाइड्रोजन और हीलियम से भरेंगे। क्यों भरेंगे, क्योंकि सूर्य के ईंधन का क्या है, एक स्रोत हाइड्रोजन ही है। अब देखिए कर दिए, और लेकिन इसके बाद क्या करेंगे हम लोग एक ग्रह ले लेते हैं पृथ्वी, अपना ग्रह ले लेंगे, जहां रहते हैं उसी को ना पहले करेंगे, क्योंकि देहात में है कि जिसके खाते हैं उसी का बात करेंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, पृथ्वी को ले लेते हैं। तो पृथ्वी को ले ले, नीला ही लेते क्योंकि अपना पृथ्वी क्या है, नीला है। तो एक पृथ्वी अगर यहाँ पे आ सकता, नहीं आ सकता, उसके बाद एक पृथ्वी कहाँ आएगा, यहाँ पे आ जाएगा। दो पृथ्वी नहीं है, क्या है कि दो पृथ्वी यानी घूम के यहाँ भी आ सकती है और यहाँ भी जा सकती है। तो समझ में आ गया, पृथ्वी घूम रही है, डांस करते रहती है, नहीं। तो अब देखिए यहाँ और यहाँ में अंतर क्यों बनाए हैं, ये सबसे पहले समझेंगे। क्या करेंगे, समझते हैं क्यों यहाँ भी आती है और वहां भी आ तो रही तो आ रही, उससे हमको क्या मतलब, लेकिन मतलब है क्योंकि हम लोग को क्या है कि नौकरी लेना है यानी जॉब लेना है, तो इसको मतलब को जानना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग इसके मतलब को जानते हैं क्यों। तो देखिए क्या बोले कि समय समय अंतराल में, समान समय अंतराल में, तो क्या है कि समान क्षेत्रफल तय करती है, यानी कि एक मिनट में जितना क्षेत्रफल तय करेगी उतना ही दूसरा मिनट, उतना ही तीसरा मिनट, या उसको वर्ष में भी निकाल सकते हैं, यानी एक साल जितना क्षेत्रफल दूरी तय करेगी उतना ही दूसरे साल, या महीना भी ले सकते हैं, साल भी ले सकते हैं, कुछ भी ले सकते हैं। तो क्या करेंगे कि सबसे पहले लेते हैं, यानी एक घंटा ले सकते हैं। तो मान लीजिए कि यहाँ पे है, तो एक घंटा यहाँ से यहाँ गया एक घंटा में, उसके बाद यहाँ से फिर क्या गया यहाँ एक घंटा में, फिर यहाँ से गया यहाँ एक घंटा में। क्या ये समान दूरी तय करेगी? नहीं। <coughs> जो कक्षा के दूरी है वो समान नहीं रहेगा, यानी क्या बोला है कि क्षेत्रफल समान होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? क्षेत्रफल समान होने चाहिए। तो कहेंगे कि दूरी कक्षा का समान होगा तभी तो क्षेत्रफल होगा, क्योंकि हम लोग मेंसुरेशन चैप्टर क्या है पढ़ चुके हैं। नहीं, क्या है कि यहाँ पे देखिए कि अगर यहाँ पे ये समान रहेगा, यहाँ करिए और यहाँ से यहाँ करिए तो इतना ही है। अगर इस साइड भी हम लोग यही करते हैं तो क्या हो गया है, ये क्षेत्रफल और ये क्षेत्रफल में तो अंतर हो गया, वो क्या हो गया ज्यादा हो जाएगा जब उसका क्षेत्रफल निकालेंगे, और इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इस हिसाब तो केपलर महोदय गलत बोल के चल गए और क्या हो गया, गलत हो जाएगा नियम। लेकिन नियम क्या है कि जो क्षेत्रफल है वो समान, तो समान कैसे होगा, तो देखिए आप समान कैसे होता है, इसको समान कर देते हैं, क्या करते हैं, बराबर करते हैं। क्या करते हैं, इसको बराबर करते हैं। तो देखिए कैसे बराबर होगा, पहले इसको सही कर लेते हैं उसके बाद क्या, तो अब देखिए क्या होगा। अब पहले सूर्य को सही कर लेते हैं। अब देखिए कैसे समान होगा क्षेत्रफल। तो समान क्षेत्रफल करने के लिए क्या करेंगे, देखिए यानी बोल रहा है कि क्षेत्रफल समान करने के लिए, तो यहाँ पे क्षेत्रफल समान कब होगा, जब सूर्य क्या होगा, पृथ्वी सूर्य के नजदीक आएगी तो उसका चाल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी बढ़ जाएगा तो ये क्या होगा, ज्यादा स्पीड चलेगा जब नजदीक आएगा, और दूर जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो कम स्पीड चलेगी। तो यानी क्या है कि जब दूर जा रहा है तो वो क्या करेगा, कम चलेगा, यानी यहाँ से क्या जाएगा, यहीं जाएगा, तो ये क्या हो गया, इसका क्षेत्रफल। लेकिन क्या बोले हैं, जब पृथ्वी जब नजदीक आएगा सूर्य से क्या हो जाएगा, वो ज्यादा स्पीड चलेगा, तो स्पीड चलेगा तो क्या पता चलेगा, जब नजदीक आएगा तो उतना ही समय में क्या हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा, इतना दूरी तय करेगा, और जब दूर जाएगा तो उतना ही समय में इतना। तो अब देखिए दोनों का क्षेत्रफल जब निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा। क्या हो जाएगा, समान। अब फिर से इस नियम को समझते हैं, नहीं जब तक समझेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो देखते हैं इस नियम को दोबारा, जब तक दिमाग में नहीं आएगा तब तक इसको छोड़ेंगे नहीं। तो अब देखिए फिर से समझिए, क्या बोले हैं कि जो सूर्य के चारों ओर जो दीर्घवृत्ताकार कक्षा में जो ग्रह चक्कर लगा रहा है वो क्या है कि समान समय में, यानी एक समान समय एक घंटा लेंगे तो एक घंटा में जितना दूरी तय करेगा उतना ही दूसरा घंटा में ही करेगा, उतना ही तीसरा घंटा में करेगा और चौथा घंटा में भी उतना ही करेगा। तो क्या है कि पहला घंटा में अगर क्षेत्रफल तय करेगा, यानी उसका कक्षीय चाल नहीं देखेंगे, क्षेत्रफल देखेंगे। क्या करेंगे, क्षेत्रफल। और एक बात और याद रखेंगे, क्या याद रखेंगे कि वो जब सूर्य के नजदीक आएगी कोई भी ग्रह तो वो क्या करेगा, स्पीड, अपना चाल क्या करेगा, स्पीड, और जब दूर चला जाएगा तो क्या करेगा, वो धीरे हो जाएगा। अब देखिए इस बात को हम गांव में समझ सकते हैं। जब क्या करता है कि एक कर्जा लेता है, यानी कोई व्यक्ति है जो कर्जा लिया या कोई शराबी ही है, वो किसी से कर्जा लेकर और क्या किया, वो पी गया, उसका क्या पी सकता है, बिहार में तो दारू बंद है, तो क्या पी सकता है, वो तारी ही पी गया। लेकिन जो शराबी होता है वो क्या करता है, कमाता ही नहीं है, तो वो क्या करेगा कि जब एक महीना, दो महीना, तीन महीना हो जाएगा तो जिससे कर्जा लेगा जब उसके नजदीक आएगा तो क्या करता है, वो स्पीड, अपना गाड़ी को खूब स्पीड कर लेगा। फिर जब वो धीरे धीरे क्या करेगा, आगे दूर चला जाएगा तो क्या करता है, अपना गाड़ी धीरे धीरे करता है, कहता है कि बच गेलो ना, कहता है कि नहीं कहता है। तो उसी प्रकार क्या हो गया कि यहाँ पर पृथ्वी है या कोई भी ग्रह उसी वही करती है, तो क्या करती है, जब सूर्य से वो दूर जाती है तो वो क्या करती है, अपना चाल को धीरे कर लेती है। जब सूर्य के नजदीक आती है तो वो अपना चाल को क्या करती है, स्पीड कर देती है। समझ में आया? जब धीरे करेगी तो वो कक्षीय चाल कम चलेगी, क्या जब धीरे होगा तो वो कक्षीय चाल की दूरी कम तय करेगी, और जब नजदीक आएगी तो वो ज्यादा करेगी। लेकिन क्या है, इसका लंबाई ज्यादा है तो चौड़ाई कम है, इसका चौड़ाई यानी लंबाई कम है तो चौड़ाई ज्यादा है। जब ये दोनों का क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, बराबर ही हो जाएगा। तो देखते हैं एक अगर नहीं तो मानेंगे सेंटीमीटर, यानी सेंटीमीटर से जब नाप के बनाएंगे स्केल से तब निकाल के देखेंगे तो क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल बराबर होगा। लेकिन हम यहाँ समझाने के लिए बनाए हैं, इसलिए क्या होगा कि इसका कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। तो आप लोग कैसे उसको स्केल से बना के निकाल सकते हैं, तो मान लीजिए इसको ए मान लिए, इसको बी मान लिए और इसको सी मान लिए, और उसी प्रकार यहाँ पर पी मान लेंगे और क्यू मान लेंगे। तो क्या हो गया, ये त्रिभुज बन गया। क्या बन गया दोस्तों, त्रिभुज बन गया। तो आप क्या कर सकते हैं, त्रिभुज पी ए क्यू, पी इसको लिख सकते हैं त्रिभुज पी ए क्यू हो गया। जब इसको बराबर करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसको मिटा देते हैं, क्या है त्रिभुज ए बी सी, और दोनों का क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा। यही बात केपलर महोदय कौन बोले हैं, दूसरे नियम में यही बात समझाए। तो अब दो नियम समझ में आ गया। कौन कौन नियम समझ में आ गया, तो पहला नियम क्या बोला है कि सूर्य बीच में है और क्या कर रहा है, सभी ग्रह उसके चारों ओर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है। उसके बाद दूसरा नियम क्या बोला है कि समय समान अंतराल में सभी ग्रह क्या करते हैं, समान क्षेत्रफल तय करते हैं, जो आपको हम बता दिए हैं। उसके बाद चलिए अब तीसरा नियम देखते हैं क्या बोल रहे हैं। ये देखिए, अगर चित्र से समझना चाहेंगे तो समझ सकते हैं। ये दोनों का क्या करेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे और इसका भी निकाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते हैं, और जब निकालेंगे तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, समान हो जाएगा। उसके बाद देखिए आप तीसरा नियम बता रहे हैं, और तीसरा नियम का क्वेश्चन बहुत छूटता है क्योंकि इसमें एक समीकरण है और वही समीकरण छूट जाता है जो एग्जाम में क्या करता है, एक नंबर आधा नंबर से मेरिट लिस्ट से बाहर कर देता है। तो देखते हैं अब नहीं छूटेगा, क्या होगा, क्या बोला है, किसी भी ग्रह के परिक्रमण काल का वर्ग उसकी दीर्घवृत्ताकार कक्षा के अर्ध दीर्घ अक्ष के घन के समानुपाती है। तो सबसे पहले इसमें भी क्या करेंगे, एक कक्षा ले लेंगे। क्या करेंगे, उसको बनाते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, उसको बनाएंगे। क्या करेंगे, बनाते हैं। तो देखिए क्या करेंगे, एक कक्षा बनाए, अब इसके बीच में कौन हो जाएगा, सूर्य। लेकिन हम यहाँ पे समझाने के लिए वो सूर्य को छोड़ देंगे क्योंकि हम लोग को नियम समझना है, ना कि इसको फोटो बनाना है यानी मानचित्र बनाना है। तो सबसे पहले क्या बोला है कि दीर्घ अक्ष, अर्ध दीर्घ अक्ष, यानी अक्ष क्या यहाँ पर समझने के लिए बता रहे हैं, उसको व्यास नहीं कहते हैं, लेकिन हम यहाँ पर समझने के लिए क्या करते हैं, व्यास बनाते हैं। तो दीर्घ बोल रहा है, दीर्घ यानी क्या बोल रहा है कि सबसे बड़ा व्यास यानी सबसे बड़ा अक्ष। तो क्या हो जाएगा, सबसे बड़ा अगर व्यास उसको कह सकते हैं, ऐसा उसमें दिया हुआ नहीं है यानी नहीं बोल सकते हैं, समझने के लिए बोल रहे हैं। तो व्यास दीर्घ यानी ऐसे करें खींचेंगे तो क्या हो जाएगा, छोटा ही हो जाएगा। सबसे बड़ा निकालना है, ऐसे करेंगे तब पर भी छोटा हो रहा है। तो सबसे अच्छा क्या करेंगे कि ऐसे कर रहे हैं तो ये क्या हो रहा है, बड़ा हो रहा है, और ये बड़ा हो रहा है। अर्ध बोला है, ये पूरे है, क्या है ये पूरे है, और अर्ध बोला है तो क्या होगा, सबसे पहले इसको टू पाई टू आर मानते हैं, तो आधा करेंगे तो आर हो जाएगा। यहाँ पे देखिएगा आधा करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये भी आर और ये भी आर, तो दोनों मिलकर टू आर हो रहा है। तो ये समझ में आ गया अर्ध अक्ष। और उसके बाद क्या बोला है, उसका परिक्रमण काल, यानी परिक्रमण काल क्या है, टी मान सकते हैं। काल यानी क्या है, समय है, तो समय को क्या मान सकते हैं, टी, यानी क्या मान सकते हैं, टी मान लेते हैं। अब देखिए क्या बोला है, परिक्रमण काल वर्ग, परिक्रमण काल के वर्ग, तो इसको क्या लिख सकते हैं, स्क्वायर, क्या लिख सकते हैं, स्क्वायर। उसके बाद देखिए अर्ध कक्षा के घन, यानी कक्षा का घन क्या हो गया, अर्ध, अर्ध आधा हो गया आर, आर हो गया के घन, तो घन क्या हो गया, ये घन हो गया, यानी क्यू हो गया, और वो स्क्वायर क्या बोल रहा है, समानुपाती है, क्या है, समानुपाती है, तो समानुपाती हो गया, तो यही क्या हो गया, समीकरण, क्या हो गया ये समीकरण। फिर से देखिए पहला नियम रिवाइज करा देते हैं, और देखिए और इसको क्या करिए, समझिए और दिमाग में इसको रिवाइज करते रहिएगा, कहीं भी रहिएगा क्या करिएगा उसको याद, यानी दिमाग में सोचते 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 क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। तो अब देखिए सबसे पहले तो केपलर के बारे में जानेंगे, जो इतना बड़ा नियम दिए हैं उसके बारे में तो जाना ही पड़ेगा। तो हम पहले ही बता दिए इनका जन्म कब हो गया है, यानी 27 दिसंबर और क्या हो गया 1571 को, किस देश में, जर्मनी में, जो क्या है यूरोप महाद्वीप में। उसके बाद इनका मृत्यु कब हो गया, 15 नवंबर 1630 को जर्मनी में ही हो गया। उनके बाद इनका शिक्षा कहाँ हो गया, ट्यूबर्निंग विश्व बिंगर विश्वविद्यालय में। उसके बाद क्या हो गया, इसको क्यों जानते, इनको क्यों जानते, क्योंकि ये ग्रह का नियम दिए, नहीं देते तो हम लोग जानते हैं इनको। जैसे जिस प्रकार उस समय तो बहुत लोग होंगे, लेकिन क्या होंगे, वो तो मर गए तो उनके बारे में नहीं जानते हैं, लेकिन इनके बारे में क्यों जानते हैं, क्योंकि ये ग्रह के नियम दिए थे, उनके बारे में परिचय हो गया। ये 1609 में दिए थे क्या, ग्रह के नियम। देखिए उसके बाद पहला नियम क्या बोला है कि सूर्य बीच में, यानी क्या उसके चारों ओर, सूर्य के चारों ओर दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में सभी ग्रह क्या कर रहा है, चक्कर लगा रहा है। ऐसा हम ग्रह बोल रहे हैं तो इससे मतलब ये नहीं है कि ग्रह ही चक्कर लगा रहा है, उपग्रह भी लगा रहा है, क्षुद्र ग्रह भी लगा रहा है, धूमकेतु भी लगा रहा है, तो वो बात नहीं, यहाँ पर जो इसका चर्चा है वही बोलेंगे। इसको ये दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगा रहा है, इसीलिए इसको क्या करते हैं, कक्षाओं का नियम। उसके बाद चलिए दूसरा नियम देखते हैं, क्या बोला है दूसरा नियम, कि जो भी ग्रह है वो समय समय अंतराल, समान समय अंतराल में क्या कर रहा है, समान क्षेत्रफल तय कर रहा है। तो वो बात आपको समझ में आ गया। उसके बाद क्या है तीसरा नियम, तीसरा नियम क्या है, जो जितना समय उसको पूरे कक्षा को चक्कर लगाने में लग रहा है, यानी परिक्रमण काल, और उसके बाद उसके अर्ध दीर्घ, यानी यह जो उसका अर्ध दीर्घ व्यास यानी उसको व्यास भी कह सकते हैं। तो क्या है कि उसका क्यू और समय का स्क्वायर करके जो समीकरण बनता है वो दोनों क्या एक समान है। तो आपको समझ में आ गया। आशा करते हैं कि ये क्या है कि आपको बहुत अच्छा से समझ में आया, और अगर अच्छे से आ रहा तो अपने दोस्त को भेजे ताकि उसको भी ये समझने में अगर दिक्कत होगा तो वो दिक्कत नहीं आएगा। और अगर बहुत अच्छा लगा हो हमारा वीडियो तो उसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसा वीडियो पाने के लिए।